हेलो दोस्तों, sabah kurti design में स्वागत है आपका। baju ka design बनाने के लिए सबसे पहले कपड़ा काट के रखा हूँ। ये कपड़ा लंबा काट लेंगे। इसकी चौड़ाई है ढाई इंच। ये देखिए, ढाई इंच चौड़ा मैं काट लिया हूँ। इसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया हूँ। छोटा छोटा प्लेट लगाएंगे इस पर। इस तरह से छोटे छोटे प्लेट हम इस पर लगाएंगे। अगर इस पर हम बड़ा प्लेट लगा देंगे तो डिज़ाइन देखने में अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए छोटे छोटे प्लेट लगाना है। दोस्तों, इसी तरह से पूरे पट्टी पर प्लेट लगा लेंगे। ये देखिए, प्लेट को मैं लगा लिया हूँ। ठीक इसी तरह एक और पट्टी पर प्लेट लगा लेंगे। डिज़ाइन को बनाने के लिए बाजू के बीच सेंटर से पट्टी को रख के लगाएंगे। ऐसे पट्टी को रखना है और जो प्लेट वाली सिलाई हम चलाए हैं उसी सिलाई पर सिलाई को चलाना है। इस तरह से एक साइड में ऐसे पट्टी को मैं लगा लिया हूँ। ठीक इसी तरह दूसरे साइड में भी पट्टी को लगा लेंगे। दूसरे साइड में पट्टी को लगाते समय ध्यान दें, बीच में गैप नहीं दिखाई देना चाहिए। दोस्तों, अगर डिज़ाइन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस तरह से पट्टी को पूरे बाजू पर लगा लेंगे। धागे को कट कर लेंगे। बाजू को बीच सेंटर से कट कर लेंगे। ये देखिए, मैं इस तरह से बाजू को कटिंग करके अलग कर लिया हूँ। अब इसमें पाइपिंग लगाएंगे। अलग कपड़े का पाइपिंग लगाऊंगा। कपड़े की चौड़ाई देख लेते हैं कितना है। डेढ़ इंच चौड़ा मैं कपड़ा काट के रखा हूँ पाइपिंग लगाने के लिए। पाइपिंग को अंदर के साइड से लगाएंगे। ये देखिए, इस तरह से मैं पाइपिंग को रख के एक बूट का मार्जिन लेकर सिलाई चला रहा हूँ। धागे को कट कर लेंगे। अब मैं एक्स्ट्रा मार्जिन को भी कट कर लिया हूँ। पाइपिंग को बाहर के साइड में पलट के किनारी पर सिलाई चलाएंगे। ये पाइपिंग ज़्यादा चौड़ा नहीं होना चाहिए, एक बूट का चौड़ा होना चाहिए पाइपिंग। दोस्तों, इसी तरह से पाइपिंग को फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे।
धागे को कट कर लेंगे। दोस्तों, इसी तरह से दूसरा हिस्सा जो बाजू का है उसमें पाइपिंग लगा लेंगे। अब मैं पाइपिंग लगा लिया हूँ। अब बाजू के मोहरी में पाइपिंग लगाएंगे। ये कपड़ा मैं काट के रख लिया हूँ, इसका भी चौड़ाई डेढ़ इंच है और ये कपड़ा मोहरी के अनुसार काट लेना है। पाइपिंग को नीचे रख के बाजू को ऊपर रख दिया हूँ और एक बूट का मार्जिन लेकर सिलाई चला लेंगे। बाजू के दूसरे हिस्से को बिल्कुल सटा के रखेंगे। अब इस पर सिलाई चला लेंगे। धागे को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा जो पट्टी है उसे भी काट लिया हूँ। अब इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से फोल्ड करके किनारी पर सिलाई चलाएंगे। दोस्तों, इसी तरह से मोहरी को बना लेना है। धागे को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा जो मार्जिन है इसे भी कट कर लेना है। ये देखिए, मैं दोनों साइड में आपको दिखा देता हूँ। इस तरह से पाइपिंग को मैं लगा लिया हूँ। अब आर्म होल के साइड में ऐसे टाकी लगाएंगे। दोनों पार्ट को बराबर करके टाकी लगाना है। टाकी लगाने के बाद एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर लेंगे और यहाँ पर भी टाकी लगाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूर पर बाजू के डिज़ाइन पर टाकी लगाना है। दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिएगा, मैं बटन बनाकर इस पर लगाऊंगा। ये देखिए, यहाँ टाकी मैं लगा रहा हूँ। इसी तरह से पूरे डिज़ाइन पर थोड़ी थोड़ी दूर पर टाकी लगा लेंगे। इस तरह से टाकी मैं पूरे डिज़ाइन पर ऐसे लगा लिया हूँ। अब ये शर्ट का बटन मैं लिया हूँ। बटन को ऐसे कपड़े में रख लेंगे और कपड़े को टाइट करके पकड़ लेंगे ऐसे। ये देखिए, धागे से बटन को बांध देंगे। धागे को लॉक कर देना है सही से। ये देखिए, मैं धागे को लॉक कर दिया हूँ। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे कट कर लेंगे। दोस्तों, इसी तरह से सात आठ बटन बना लेंगे। अब मैं बटन को बना लिया हूँ। डिज़ाइन पर लगाएंगे इसे। सिलाई से जिस जगह पर टाकी लगाए हैं ठीक उसी जगह पर बटन को लगाना है। अब मैं बटन को लगा दिया हूँ। ये देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।